मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक चीफ सेक्रेटरी के बेटे की कंपनी ने द्वारका एक्सप्रेसवे के पास साल 2015 में ये जमीन मात्र 75 लाख में खरीदी थी 2015 में। अब महँगे रेट पर उसी जमीन का भूमि अधिग्रहण द्वारका एक्सप्रेसवे के लिए हुआ है। इस तरीके से मुख्य सचिव के बेटे की कंपनी को 850 करोड़ रुपए का नाजायज फायदा हुआ। रिपोर्ट के मुताबिक चीफ सेक्रेटरी के बेटे ने, चीफ सेक्रेटरी ने बेटे की कई अन्य कंपनियों को भी सरकारी ठेके दिए। बताया जा रहा है कि अब इन कंपनियों की भी जाँच होगी। तो ये क्या केस बनाने की कोशिश हो रही है विजय जी?
सर देखिए, अब सीधी सी बात है कि केजरीवाल साहब को बदला लेना है। अब कंपनी ने लिया पचहत्तर, अब ये तो वही बात होगी ना सर, एक बहुत छोटी सी बात है। जब एक्सप्रेसवे नहीं था, यहाँ पे किसानों की हालत खराब थी, लोग दो दो चार चार पांच पांच लाख रुपए में जमीन देने को तैयार थे। मेरे को अभी एक सज्जन मिले थे थोड़े समय पहले, उनसे मैंने ये पूछा कि दिल्ली में आपका घर कहाँ है? तो उन्होंने कहा जी मेरा घर है लक्ष्मी नगर एरिया में। तो मैंने कहा लक्ष्मी नगर में तो काफी कंजस्टेड एरिया के नहीं, मेरा घर बहुत बड़ा है। मैंने कहा आपका घर बड़ा है मतलब? कहते साहब मेरा घर कम से कम बारह सौ चौदह नहीं दो हजार स्क्वायर फीट का है लक्ष्मी नगर एरिया में। मैंने कहा प्लॉट है फ्लैट है? कहते जी प्लॉट है, दो हजार स्क्वायर फीट। तो मैंने दो हजार स्क्वायर फीट मिला किधर से आपको? कहता जी हमने उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में खरीदा था, जब यहाँ कोई नहीं आता था, दो रुपए स्क्वायर फीट जमीन ली थी मैंने।
हम्म। जी जी।
आज उस जमीन की कीमत पांच लाख रुपए स्क्वायर फीट होगी। तो अब अगर कोई ये बोले कि देखिए ये तो घपला हो गया, तो जब वहां पे द्वारका एक्सप्रेस वे नहीं था और जमीनें वहां खेतों की थी तो खेतों के रेट पे बिकेगी, और जब वहां पे एक्सप्रेस वे बन गया, डेवलपमेंट हो गया, तो प्राइस एस्केलेशन होना वाजिब है। और उसको अगर आप आधार बनाते हो भ्रष्टाचार का, अभी तो सीबीआई के पास मैटर है, सारे रिकॉर्ड हैं, सर्कल रेट्स हैं, सब कुछ है, तो मुझे नहीं लगता इसमें कुछ है। लेकिन एक बात तो क्लियर है और हर आदमी इस बात को मान रहा है कि ये बदले की भावना से चीफ सेक्रेटरी का एक्सटेंशन ना हो, इसलिए ये पूरा ग्राउंड तैयार किया जा रहा है। लेकिन जिस तरह से ब्यूरोक्रेसी चीफ सेक्रेटरी के साथ खड़ी है, मुझे नहीं लगता कि केजरीवाल साहब को कोई बहुत ज्यादा, ठीक है शोर मचाना, कागज बनाना, मंत्री से फाइल लगवाना, सब करना ठीक है, लेकिन अल्टीमेटली सरकार तो ब्यूरोक्रेसी चलाती है। और जब ब्यूरोक्रेसी ये बोल रही है कि वही घपला नहीं हुआ है, सारे कागज ऑन, मतलब जितने डिसीजन है ऑन पेपर हैं, तो वो तो सीबीआई के पास जाएगा ही जाएगा। हाँ, ब्यूरोक्रेसी में कुछ लोग जरूर होंगे जो चाहेंगे कि चीफ सेक्रेटरी को एक्सटेंशन ना मिले, क्योंकि इससे उनके चांसेस चीफ सेक्रेटरी बनने के और उनकी प्रमोशन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो एक इंटरनल कॉम्पिटिटिव राइवलरी हो सकती है, लेकिन केजरीवाल साहब के कथन में या उनके स्टेटमेंट में अब जो तथ्य हैं वो तो अब सीबीआई के पास इंक्वायरी जा रही है, तो वो तो आने वाले दिनों में पता लगेगा कि सच्चाई क्या है।
बिल्कुल सही है और ऐसे समय पर इस तरह के अधिकारी ही अंदर की खबरें निकाल निकाल करके किसी को देते हैं ताकि चीज़ों को गरमाया जा सके। जो आप कह रहे थे अभी कि ये लोग नरेश कुमार के पीछे पड़ गए हैं, आ, इसका एक और जीता जागता सबूत है, ये जो अस्पताल वाला मामला है, अस्पताल को लेकर के भी आतिशी मार्लेना ने एक रिपोर्ट सौंपी है और कहा इसमें भी मतलब <laughs> इनके इनके बेटे को घसीटने की कोशिश की गई है। आज की ही ये खबर है और इसका शीर्षक दिया गया है, अब अस्पताल घोटाले में मुख्य सचिव का नाम, बेटे को पहुंचाया करोड़ का फायदा, करोड़ों का फायदा, आतिशी ने केजरीवाल को सौंपी रिपोर्ट। यानी चार दिन के भीतर आतिशी आतिशी आजकल बहुत मेहनत कर रही हैं, इसका मतलब पहले द्वारका एक्सप्रेस से रिलेटेड रिपोर्ट सौंप रही हैं, अब किसी अस्पताल घोटाला नाम दिया जा रहा है कि साहब ये जो है पढ़ लेते हैं, दिल्ली सरकार ने मुख्य सचिव नरेश कुमार पर अस्पताल घोटाला करने का आरोप लगाया है। सरकार से जुड़े सूत्रों ने बताया कि बेटे की एक और कंपनी को दिल्ली सरकार के आईएलबीएस अस्पताल से बिना टेंडर एआई सॉफ्टवेयर बनाने का काम दिलवाया, जिससे उन्हें सैकड़ों करोड़ों का मुनाफा पहुंचाया गया। नरेश कुमार के बेटे की कंपनी सिर्फ सात महीने पहले बनी है, उसे एआई सॉफ्टवेयर बनाने का कोई अनुभव नहीं है। नरेश कुमार आईएलबीएस अस्पताल के चेयरमैन हैं, अब चीफ सेक्रेटरी है तो ऐसे बहुत सारे दिल्ली सरकार के जो अस्पताल हैं उनमें वो चेयरमैन होंगे। विजिलेंस मंत्री आतिशी ने केजरीवाल को अस्पताल घोटाले की विस्तृत रिपोर्ट सौंपी है। इससे पहले दिल्ली सरकार वही द्वारका एक्सप्रेस वाले। क्या लग रहा है आपको, ये सब जो है केवल पेशबंदी के लिए ही है जो आप बता रहे हैं?
सर अब अगर हॉस्पिटल घोटाला हुआ तो हॉस्पिटल मंत्री कौन था? बगैर मंत्री के कागज के साइन तो आगे नहीं बढ़ता ना सर। सवाल ये है, या तो केजरीवाल साहब कहते हैं कि इनके मंत्रियों को कुछ नहीं पता था डिपार्टमेंट में क्या हो रहा है, इनके हेल्थ मिनिस्टर नकारा थे, नालायक थे, उनको कुछ पता ही नहीं हो रहा था डिपार्टमेंट में क्या चल रहा है। तो बगैर चीफ मिनिस्टर के और हेल्थ मिनिस्टर के साइन के तो फाइल मूव ही नहीं हो सकती ना सर।
जी जी।
तो इस फ़ाइल को तो देखना पड़ेगा कि ये फ़ाइल कहाँ से शुरू हुई और कहाँ तक गई, किस किस ने सिग्नेचर किए। ये कहीं ऐसा नहीं हो कि ये खुद फंस जाए इस केस में, क्योंकि जैसे इन्होंने शीश महल में घोटाला किया था कि 10 करोड़ से ऊपर से अगर कोई कागज़ होगा तो वो कैबिनेट में जाएगा, ये तो रूल है। तो इन्होंने जो यहाँ पे फ़ाइल चलाई और उसमें ये घोटाले की बात कर रहे हैं, तो क्या आप ये कह रहे हैं कि इसमें मंत्री और चीफ मिनिस्टर दोनों शामिल थे? क्योंकि साइन किसने किए पेमेंट रिलीज़ के? ये तो प्रोसीजरल वायलेशन है। चीफ सेक्रेटरी तो फ़ाइल मंत्री को, मंत्री से जो कंसर्न सेक्रेटरी है वो मंत्री को देगा और चीफ सेक्रेटरी चीफ मिनिस्टर को देगा। साइन होने के बाद ही आगे कार्रवाई होती है। तो अब ये तो इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट खुद हो रही है, कहीं ऐसा नहीं हो कि केजरीवाल साहब और मार्लेना अपने खिलाफ ही दुनिया भर के सबूत पब्लिक में रख दें। और दूसरी बात तो बहुत सिंपल है सर, कि जो ज़मीन का घोटाले का केस है वो एक वकील ने केस किया है। अब प्लांटेड वकील होंगे कोई ना कोई इनके। अब सीधी सी बात है कि सीबीआई को उस वकील को बुला के सबसे पहले पूछताछ करनी चाहिए कि भाई तुम्हें अचानक कैसे याद आया, और उसके सारे कॉल डिटेल खंगालने चाहिए।
यस।
बहुत कुछ पता लगेगा कि वो किस किस के इशारे पे किस किस से कब कब बात कर रहा था। तो ये कई चीजें अभी तो निकल के आएँगी और मुझे लगता है कहीं खुद ना ही उल्टा फंस जाए इसमें, क्योंकि इन्वेस्टिगेशन जब होगा तो प्रोसीजर से होगा और उसमें मंत्री का रोल, इनके अधिकारियों का रोल, जूनियर ऑफिसर्स का रोल, सीनियर ऑफिसर्स का रोल, जैसे लीकर घोटाले में एक एक करके परतें खुली हैं, अब ये सारी की सारी परतें अगर ब्यूरोक्रेसी इनके तो वैसे ही इनसे दुखी है, और ब्यूरोक्रेसी ने अगर फ़ाइल बना के सीबीआई को दे दी कि देखिए ये मंत्री का ये रोल था और इस इसको बुला के मंत्री ने ये ये कहा था और ये फ़ाइल पे लिखा हुआ है, ये तो फंस जाएँगे। तो अब तो ये देखना है सर कि आने वाले समय में सीबीआई का इन्वेस्टिगेशन कैसे जाता है, लेकिन इंटरेस्टिंग है और मुझे तो लगता है कि आने वाले दिनों में केजरीवाल साहब के लिए मुसीबतें और बढ़ जाएँगी, क्योंकि अभी तो जिन अधिकारियों के खिलाफ ये कार्रवाई कर रहे हैं तो आने वाले समय में कोई भी अधिकारी इनकी सुनेगा नहीं। वो तो कहेंगे भाई साहब हम तो प्रोसीजर से चलेंगे, आपको पसंद हो या ना हो, और आप ट्रांसफर पोस्टिंग आप वैसे कर नहीं सकते, चीफ सेक्रेटरी दिल्ली भारत सरकार अपॉइंट करेगी, तो आपको तो प्रोसीजर से चलना पड़ेगा मनमर्जी में कोई ब्यूरोक्रेसी। और ये तो एक अच्छा लेसन है ब्यूरोक्रेसी के लिए, चाहे वो पंजाब की ब्यूरोक्रेसी हो या देश के अलग-अलग राज्यों में ब्यूरोक्रेसी हो, उन सबके लिए ये एक अच्छा सबक है कि आप बिल्कुल फुल स्टॉप कॉमा देख देख के काम करिए। कहीं ऐसा ना हो कि यही मंत्री जो आज आपसे फेवर ले रहे हैं वो कल आप ही को फंसा दे। तो ये तो बहुत अच्छा लेसन है भारत की ब्यूरोक्रेसी के लिए। मुझे लगता है इससे करप्शन कम होगा, क्योंकि जब ब्यूरोक्रेसी सुनेगी ही नहीं तो मंत्री की फाइलों में वो करप्ट लोगों को जगह कैसे मिलेगी। तो ये एक अच्छी शुरुआत है। मुझे लगता है ये जो टसल है, ये जो कन्फ्लिक्ट है, ये हेल्दी डेवलपमेंट है, इसमें खराब कुछ नहीं।